भारत और श्रीलंका के बीच खेली जा रही तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मैच भले ही बारिश की वजह से रद्द हो गया, लेकिन टीम इंडिया के स्टार विकेटकीपर बल्लेबाज rishabh pant ने एक बार फिर तूफानी बल्लेबाजी कर श्रीलंकाई गेंदबाजों को चेतावनी दे दिया है कि घरेलू मैदान पर टीम इंडिया के बल्लेबाजों का ही बोलबाला रहेगा। कल यानी पाँच जनवरी को गुवाहाटी में रुक रुक कर पूरे दिन बारिश होती रही। कयास लगाया जा रहा था कि शाम तक मौसम साफ हो जाएगा। कुछ देर के लिए बारिश रुकी तो एक उम्मीद जगी थी कि शायद कम से कम पाँच पाँच ओवर का मैच हो जाए, लेकिन कुछ देर बाद एक बार फिर जोरदार बारिश शुरू हो गई। काफ़ी मशक्कत के बाद आखिरकार मैच रद्द घोषित करना पड़ा। अब सीरीज का दूसरा मुकाबला कल यानी सात जनवरी को इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा। सीरीज का पहला मैच रद्द होने के बाद टीम इंडिया की मुश्किल बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि अब सीरीज पर कब्जा जमाने के लिए दूसरे मैच के साथ-साथ 10 जनवरी को मुंबई में खेले जाने वाले तीसरे मैच में भी जीत हासिल करना होगा। लसित मलिंगा जैसे दिग्गज गेंदबाज की अगुवाई में श्रीलंकाई टीम को लगातार दो मैचों में हराना टीम इंडिया के लिए आसान नहीं होगा। रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह धोनी की गैर मौजूदगी में टीम इंडिया की बल्लेबाजी क्रम कमजोर दिख रही है। हालांकि फिर भी श्रीलंका के खिलाफ भारत को जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा है। देखा जाए तो भारतीय टीम में शिखर धवन, विराट कोहली, kl rahul और शिवम दुबे जैसे मैच विजेता बल्लेबाज मौजूद हैं, जिनका बल्ला चल गया तो भारत की जीत लगभग तय है। इसके अलावा भारत के लिए अच्छी बात यह है कि धुरंधर विकेटकीपर बल्लेबाज rishabh pant जबरदस्त फॉर्म में हैं। rishabh pant को भारत का अगला महेंद्र सिंह धोनी कहा जा रहा है। rishabh pant के बारे में कहा तो ये भी जा रहा है कि उनकी तूफानी बल्लेबाजी से श्रीलंकाई टीम के कप्तान लसित मलिंगा समेत कई गेंदबाज थर-थर कांप रहे हैं। अभ्यास मैच के दौरान rishabh pant ने मात्र 24 गेंदों पर तूफानी शतक जड़ दिया। यही वजह है कि rishabh pant का यह आक्रामक अंदाज देखकर लसित मलिंगा को हार का डर सता रहा है।